Hello friends, welcome to my channel my little one India. मेरा नाम है महिमा। गर्भावस्था जो आपके जीवन की सबसे खूबसूरत अवधि होती है, इसमें बहुत सी चीज़ बदल जाती है। न केवल आपके शरीर में बदलाव आते हैं, बल्कि आपकी पूरी जीवन शैली, आपकी प्राथमिकताएं और आपकी सोच भी बदल जाती है। इस दौरान न केवल अपने बच्चे के लिए बल्कि खुद के लिए भी अच्छी सेहत सुनिश्चित करने के लिए जो चीज़ें नहीं खानी चाहिए उनसे खुद को अवगत करा लेना चाहिए। एक गर्भवती महिला के लिए भोजन एक बहुत ही महत्वपूर्ण तत्व है, जबकि अच्छा भोजन आपको और आपके बच्चे को पोषक तत्व देता है और हानिकारक भोजन एक गंभीर खतरा पैदा कर सकता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं गर्भावस्था के दौरान कच्चे दूध का सेवन करना ठीक है या नहीं। अपने बच्चे के उचित विकास के लिए आपका दैनिक और नियमित रूप से दूध का सेवन करना अत्यधिक महत्वपूर्ण है। यह आपको और आपके होने वाले बच्चे को खनिज, कैल्शियम और प्रोटीन जैसे महत्वपूर्ण पोषक तत्वों को प्रदान करता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि माँ और बच्चे दोनों के लिए दूध बहुत इम्पॉर्टेंट है, लेकिन आप हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि आप जिस दूध का सेवन कर रही हैं वो पौष्टिकृत किया गया है। अगर पौष्टिकृत किया गया दूध नहीं है तो उसमें काफ़ी रोगाणु हो सकते हैं जो गंभीर बीमारियां पैदा कर सकते हैं। इसलिए सलाह दी जाती है कि आप ऐसे सभी प्रकार के डेयरी उत्पादों को टालें जो पौष्टिकृत नहीं किया गया है। सुनिश्चित कर लें कि आप हमेशा उबला हुआ ताज़ा दूध ही पी रही हैं। हमेशा दूध की साधारण जांच कर लें ताकि आप अनावश्यक बीमारी से बच सकें और गर्भावस्था का आनंद उठा सकें। यदि आप गर्भवती हैं और इस बात से परेशान हैं कि आपको गर्भावस्था में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, तो आप हमारे प्लेलिस्ट में ज़रूर जाइए और देखिए कि क्या आपको नहीं खाना चाहिए, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक के माध्यम से आप पूरी जानकारी ले सकते हैं। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब करें। Thank you.